अमेरिका की चुनोती को चैलेंज करने के बाद अब लगता है कि इसराइल के बुरे दिन शुरू हो गए है अभी तक इसराइल गाजा पटी में हमास के लडाकों पर हमले कर रहा था तो उसके पीछे अमेरिका की ताकत थी इसराइल पर अमेरिका का हाथ होने की वज़े से इराग के कई समय बहुत खुल कर इसराइल के खिलाफ आपरेशन नहीं पर रहे थे लेकिन अमेरिका के हाल के एक बयान ने इसराइल के विरोधियों को ताकत दे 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 थी दरसल कुछ दिर पहले ही अमेरिका ने इसराइल को चेतावनी दी थी कि वो गाजा में आप लोगों का नरसन भाब न करे नहीं तो अमेरिका उसे मदद देना बंद कर देगा इसके जवाब में इसराइल ने कहा कि अमेरिका मदद बंद कर देगा तब भी वो रुकने वाला नहीं है उसके पास हत्यार और लगने की ख्शमता है इससे इसराईल के बिरोधियों को साफ इशारा मिल गया कि अब अमेरिका उस तरह से साथ में देगा जैसा कि अभी तक दे रहा था इस पूरे गटना करम के बाद जैसे जैसे इसराईल गाजा में अपनी कुरूरता बढ़ाता जा रहा है अब उसे इराकी इसलामी रेजिटेंस का उसी भाशा में जवाब ही मिल रहा है इराकी समू ने फिलिस्टीनिक शित्रों में ओपरेशन अल अरकाब शुरू कर दिया है इस उपरेशन के तहर इराकी समू ने इसराइली कबजे वाले वाडी अरीहा और वीग अल सावे के पूर मेस्थित निवातिम एर्वेस में महत्वपूर लक्षो को निशाना बनाया है इस समू दोरा जारी एक बयान के रुसार आपरेशन अल अरकाब के तहर इसराइल दोरा कबजाए गए इलाकों में प्रूज मिसाईलों से हमला किया गया है समू का कहना है कि निर्दोश महिलाओं और बच्चो सहित फिलिस्तिनी नाजिकों पर इसराइल दोरा किये गए अत्याचार और उनके नरसंगार के जवाब में यह अभियान चलाया गया है समू ने हाइफा और रिफानरी पर गुरुवार को ताजा ड्रोन हमला किया है इस से पहले बुद्धवार को इस समू ने ड्रोन के जरीए दक्षणी कबजे वाले फिलिस्तिन में उम अल रशरश या इलाट में एक सेनिठी गाने को निशाना बनाया सूत्रों के मताविब हमले के लिए समू ने अल अरफाद आदमगादी ड्रोन का इस्तमाल किया दूसरे ड्रोन के बारे में अभी जानकारी नहीं मिल सकी है ये नया अभियान शुरू करने से पहले इराकी समू ने इसराइली निवातिम एरबेस पर लगतार निशाना सादा है इस एरबेस में सबसे लिटेस हमला 9 माई को हुआ था जिस तरह से इसराइल के खिलाफ हमने बढ़ रहे हैं तो हो सकता है कि अब उसे अपनी उस गल्दी का पच्तावा हो जो उसने अमेरिका की चनौती को चैलेंज करके किया हाला कि आगे युद्ध की दिश्रा क्या होगी क्या फिर इसराइल को घिरता दे अमेरिका वापस इसराइल का साथ देगा इसके जवाब के लिए युद्ध में शामिल देशों और सम्हों के अगले कदम का इंतिजार करना होगा झाल